Namaste Dosto, कैसे आप लोग हैं? उम्मीद करता हूं आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। कल मेरे एक सब्सक्राइबर का मेरे पास कमेंट आया और उसमें वो लिखे हुए थे कि सर Laptop में फ़ाइल को कैसे डिलीट करते हैं, कैसे फोल्डर क्रिएट करते हैं, बहुत बेसिक चीज़ है, क्या एक वीडियो बना करके आप हमको सिखा सकते हैं। तो मैंने सोचा यार क्यों ना एक वीडियो बना दूं कि बहुत सारे दुनिया में लोग हैं ना, उनको फ़ाइल डिलीट करने नहीं आता है, फोल्डर क्रिएट करने नहीं आता है। इस वीडियो को देखने के बाद में वो कुछ सीख जाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं आज का इंटरेस्टिंग वीडियो, बहुत अच्छा लगेगा आपको, कुछ नॉलेज मिलेगा। और हाँ, उसके बाद चैनल पे पहली बार आए हुए हैं, कंप्यूटर Laptop रिलेटेड वीडियो देखना पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिए, नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए, जब भी कोई नया वीडियो हम बनाएंगे तो आपका इस पहुंच जाएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए दोस्तों, ये Laptop है, ये Laptop में बहुत सारे software इंस्टॉल होते हैं, बहुत सारे फाइल जो है इसमें बनाए जाते हैं, बहुत सारे फोल्डर इसमें क्रिएट किए जाते हैं। लेकिन जब बनाते आप हैं, बनाना आपको आ गया मान लीजिए, तो अगर आप डिलीट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, वन बाय वन करके पूरा बताने का प्रयास करता हूँ। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। मान लीजिए कि कोई नोटपैड में हमने कुछ लिख दिया है, कुछ भी हमने लिख दिया नोटपैड के अंदर, वो डिलीट करना पहले वन में बताते हैं आपको। जैसे देखिए ये हमने खोल दिया, यहाँ पर लेकर आए कैमरे को, N O T E note. ये देखिए स्टार्टिंग होता है, इसलिए हम लोग नोटपैड पे सिखाते हैं। Laptop जब भी आप टाइपिंग करना सीखेंगे ना, तो इसी software के ऊपर हर आदमी सिखाते हैं टाइपिंग करना। तो हम भी इसी बताते हैं कि हम समझ रहे हैं कि आपको नहीं आता तभी आप वीडियो को देख रहे हैं। तो जैसे मान लीजिए कि मैं लिख दिया my N A M E name is Jogendra, ठीक है, लिख दिया। अब मुझे ये टाइप तो हो गया, अब मुझे डिलीट करना है। तो देखिए सिंपल तरीके से जब तक इसको सेव नहीं किया हुआ है ना मैंने, तब तक ये टेम्परेरी मेमोरी मतलब रैम पे सेव है। अगर लाइट अभी गोल हो जाए, अगर बैटरी चार्ज नहीं हो, तो ये अगर Laptop बंद हो जाएगा तो ये डेटा सेव नहीं मिलेगा, तो अलग बात है। लेकिन उसके पहले अगर आप चाहते हैं इस चीज़ को डिलीट करना, तो इस पर देखिए एक दिया बटन दिया रहता है बैक स्पेस, बहुत नॉर्मल चीज़ बता रहा हूँ आपको मैं। देखिए बैक स्पेस, इस पर क्लिक करेंगे तो इससे ऐसे करके आप इसको डिलीट कर सकते हैं। देखिए डिलीट हो रहा है, मतलब कि गायब हो रहा है। बैक स्पेस से आप पीछे का पार्ट डिलीट कर सकते हैं। लेकिन देखिए इसी Laptop के अंदर एक बटन दिया रहता है डिलीट का, दिख रहा ना, ये डिलीट बटन दिया रहता है, ये भी काम करता है मतलब कुछ कुछ मिटाने के लिए। लेकिन मैं इसको प्रेस करता हूँ, देखिए तो ये यहाँ से नहीं मिटेगा, कुछ भी नहीं मिटेगा। मैं डिलीट बटन को प्रेस कर रहा हूँ तो नहीं मिलेगा। तो बहुत सारे लोग को आइडिया नहीं होता है कि सर बैक स्पेस के अंदर और डिलीट बटन में क्या अंतर होता है। तो समझिए पहले क्या होता है, जो बैक स्पेस की होता है ना, वो पीछे से चीज़ों को इरेज करता है, मतलब हटाता है, गायब करता है। जैसे मैंने प्रेस किया बैक से तो पीछे से गायब कर रहा है ये, समझे इस बात को, बैक स्पेस पीछे से। और जो डिलीट बटन होता है, डिलीट वाला बटन होता है, ये क्या करता है, ये आगे से करता है। देखिए मैंने लिया हुआ ना my name के आगे लगा दिया मैंने, तो अब मैं प्रेस करता हूँ डिलीट, देखिए तो आगे से ये डिलीट कर रहा है। तो कोई पूछे कि बैक स्पेस में क्या अंतर होता है और डिलीट की में क्या अंतर होता है, दोनों बता दीजिए कि बैक स्पेस जो है पीछे से डिलीट करता है और एंटर की डिलीट बटन जो है आगे से डिलीट करता है।
समझ गए एकदम ना? ये तरीका था बैक स्पेस का और डिलीट का अंतर क्या होता है। फिर बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर ये तो चलिए ठीक है आपने बता दिया है, अब इतने डेस्कटॉप पे जो है ना बहुत सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं, हमको जो है ये कोई फोल्डर डिलीट करना मतलब इसको हटाना है, इसको हटाना कैसे हटा सकते हैं। देखिए दो चीज़ होता है, या आपके कंप्यूटर या Laptop के अंदर वो चीज़ इंस्टॉल हो, मतलब कोई एप्लीकेशन हो जो इंस्टॉल, जैसे गूगल क्रोम है ये, अगर मैं मान लीजिए इसको यहाँ से डिलीट कर दूँगा तभी हमारे Laptop से जाएगा नहीं, इसको हमें अनइंस्टॉल करना होगा गूगल क्रोम को। इंटरनेट एक्सप्लोरर हमको करना है तो इसको हमको क्या है अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। डिलीट कर देंगे मान लीजिए डेस्क, अगर हम इस पर राइट क्लिक करते हैं, इस पर हमको डिलीट करना है तो माउस को लेकर आते हैं और राइट क्लिक करके इसके ऊपर हम ऐसे करके हमें देखिए डिलीट बटन दिया हुआ है, डिलीट कर देंगे। अगर यहाँ से हम डिलीट कर देंगे गायब हो जाएगा, लेकिन हमारे Laptop में पड़ा रहेगा, तो इसको अनइंस्टॉल करते हैं। लेकिन उसके अलावा कुछ ऐसे फोल्डर होते हैं, फोल्डर मतलब एक जगह होते हैं जहाँ पे हम अपने फाइल को सेव करते हैं, उसका डिज़ाइन अलग होता है। जैसे देखिए ये दिया हुआ है, एक फोल्डर दिया हुआ है, ये ये दिया हुआ फोल्डर दिया हुआ ट्रिपल एस, इसको हम गायब करेंगे तो हमारा अगर मेन फाइल यहाँ पड़ा हुआ है तो ये यहाँ से गायब होकर के Laptop के अंदर एक जगह होता है रिसाइकिल बिन, मतलब यहाँ डिलीट करने के बाद में तुरंत डिलीट नहीं होगा, वो चला जाएगा रिसाइकिल बिन में चला जाएगा। देखिए मैं दिखाता हूँ आपको, मैं ये एक फोल्डर पड़ा हुआ है करके, इस पर राइट क्लिक करता हूँ मैं यहाँ से, और यहाँ से मैं इसको डिलीट पे क्लिक कर देता हूँ, क्लिक करता हूँ तो ये देखिए यहाँ से गायब हो गया आपका, नहीं दिख रहा। लेकिन अभी यहाँ से गायब होने के बाद में ना एक जगह और पड़ा हुआ है, उसको कहते हैं, यहाँ देखिए ये रिसाइकिल बिन है, हम यहाँ एस एस फोल्डर नाम से था, इसको दोबारा हम क्लिक कर लेते हैं, इसको दोबारा क्लिक करते हैं तो देखिए वो फाइल कहाँ गया है, यहाँ आ चुका है, एस एस के अंदर आ चुका है। तो मतलब वहाँ डिलीट करने के बाद में फाइल यहाँ आया हुआ है। तो अब चाहते हैं कि हम रिकवर करना है, मतलब वापस लाना है वहाँ पे जगह पर, तो इसी फाइल के ऊपर राइट क्लिक करेंगे, इसके ऊपर मान लीजिए करेंगे तो इस पर दिया हुआ रीस्टोर ऑप्शन दिख रहा है ना आपको, रिस्टोर दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देंगे तो जहाँ फाइल था वहाँ पे जाके रिस्टोर हो जाएगा। देखिए हमारा फाइल वहाँ से गायब हुआ था तो हमारा फाइल कहाँ गया, ऐसे नाम का फाइल देखिए दोबारा हमारा इस डेस्कटॉप पे आ चुका है। समझ बात को ना। अगर आप चाहते हैं कि यहाँ से डिलीट करें परमानेंट जो है रिसाइकिल बिन में फाइल ना जाए, तो एक सेटिंग और भी है, इस पर राइट क्लिक करिए, राइट क्लिक करके इसके ऊपर शिफ्ट बटन देखिए, एक बटन दिख रहा है शिफ्ट दिख रहा है शिफ्ट, और शिफ्ट के साथ में इसको आप डिलीट बटन प्रेस कर दीजिए, ये प्रेस कर दीजिए। अब करिए, पूछ रहा है are you sure want to permanently delete this folder. अब ये फाइल जो है रिसाइकिल बिन में नहीं जाएगा, क्यों? क्योंकि मैंने शिफ्ट बटन को प्रेस करके डिलीट बटन प्रेस किया हुआ है, समझे। तो अब देखिए मैं अगर मान लीजिए यहाँ से डिलीट कर देता हूँ तो अब ये रिसाइकिल बिन में नहीं जाएगा। तो मेरा पहले देख लेता हूँ फाइल में है क्या चीज़ भाई, नहीं तो वरना कोई इंपॉर्टेंट फाइल चला जाए, खाली फोल्डर है ये तो ठीक है। तो दिखाता हूँ मैं यहाँ से डिलीट करता हूँ, इस पर क्लिक करके शिफ्ट के पास में मैंने डिलीट प्रेस कर दिया। अब are you sure you want to permanently delete this folder, तो हम क्लिक करते हैं डिलीट के ऊपर, देखिए यहाँ डिलीट कर दिया, यहाँ से गायब हो गया। अब देखिए चेक करते हैं रिसाइकिल बिन में गया कि नहीं गया हुआ है। देखिए वो फाइल फोल्डर यहाँ पर नहीं आया, इसका मतलब शिफ्ट के साथ अगर डिलीट कर देंगे तो इसका मतलब वहाँ पे नहीं पहुँचेगा।
समझे ना ये बात को? देखिए बहुत सारे Laptop में विंडो 10 लोडेड होगा और विंडो 10 लोडेड बाद में आप सर्च करेंगे तो आपको ये रिसाइकिल बिन वाला जगह दिखेगा नहीं। दिख रहा ना रिसाइकिल बिन? कभी क्या भी क्या होता है कि कहीं कहीं आपको अगर रिसाइकिल बिन नहीं मिलता है तो इसको लाने के लिए क्या करना रहेगा, आपके इस Laptop के राइट क्लिक करेंगे माउस से, देखो लिया हुआ पर्सनलाइज, इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपको मिल जाएगा, ये देखिए यहाँ पर थीम मिल जाएगा, दिख रहा है थीम्स, इस पर क्लिक कर लीजिए। इस पर क्लिक करके और फिर आप देखेंगे यहाँ पर आ जाएगा डेस्कटॉप आइकॉन, ये देखिए राइट साइड में दिया हुआ, यहाँ दिया हुआ डेस्कटॉप आइकॉन दिखा, डेस्कटॉप आइकॉन सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए टिक है पहले से हमारे साइकिल बिन के ऊपर, यहाँ अनटिक कर देंगे तो वहाँ से गायब हो जाएगा, यहाँ टिक कर देंगे तो वहाँ मिल जाएगा, समझे ना। तो यहाँ से टिक करने फिर अप्लाई, देखिए अनटिक कर देते हैं, मान लीजिए हम यहाँ से हमने अप्लाई टिक कर दिया, अब देखिए वहाँ पे खोजेंगे तो आपको रिसाइकिल बिन यहाँ पे दिखेगा नहीं, तो पर्सनलाइज क्लिक करके आप सिंपल तरीके से वहाँ जा सकते हैं, ये तरीका हो गया। तो मैंने फाइल डिलीट करना बता दिया है, अब बता दिया है कि इस तरीके से आप अपने इसको भी डिलीट कर सकते हैं। अब देखिए डिलीट इन सेंस मतलब कि इसको हमको Laptop से गायब करना है तो एक आदमी समझेगा कि डिलीट करना है गायब करना है, तो इसको अनइंस्टॉल किया जाता है। तो इसको हटाने के लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे आएंगे, आपके देखिए यहाँ पे आएंगे, क्लिक करेंगे control panel, C O N T R O L, control panel लिखेंगे तो देखिए एक आगे खुल के आ गया बॉक्स कंट्रोल पैनल, इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद में ये खुल के आ जाएगा, एक नया मेनू खुल के आ जाएगा। इसको हम थोड़ा बड़ा कर लेते हैं बीच में क्लिक करके, और इसमें मिला आपको मिलेगा कि ये देखिए प्रोग्राम एंड फीचर दिख रहा है ना, प्रोग्राम एंड फीचर दिख रहा है। तो अगर आपको यहाँ से आ, मतलब कुछ परमानेंट डिलीट करना है तो प्रोग्राम एंड फाइल पर क्लिक करेंगे और इसके बाद देखिए इतने सारी चीज़ें यहाँ पे आपको दिख रही हैं, दिख रही हैं दिख रही हैं। तो अब इसमें से क्या है कि अब कुछ चीज़ को हम हटाएंगे तो परमानेंट यहाँ से डिलीट हो जाएगा। तो गूगल क्रोम पे क्लिक कर लेते हैं और यहाँ लिख के आ रहा है देखिए अनइंस्टॉल, ठीक है। गूगल क्रोम एग्जांपल है, ऐसे मोजिला हटा सकते हैं, एंटीवायरस हटा सकते हैं, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस हटा सकते हैं, मतलब जो चीज़ आपको लगता है कि आपके कंप्यूटर में आपके Laptop में ज़रूरी नहीं है तो आपसे, जैसे मैं गूगल क्रोम हटा के आपको एग्जांपल देता हूँ, इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ इंस्टॉल क्लिक करता हूँ तो पूछ रहा है कि अनइंस्टॉल करना है, येस पे क्लिक कर देता हूँ, हमने क्लिक कर दिया तो देखिए धीरे करते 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 हमारे आ, आ, पूरा पूरा यहाँ से देखिए अनइंस्टॉल हो रहा है और यहाँ से गायब हो जाए, मतलब हमारे Laptop में से गूगल क्रोम जो है गायब हो जाएगा। उसके बाद हम देखेंगे कि हमारे वहाँ कंप्यूटर के ऊपर वो मिलेगा नहीं। जो प्रक्रिया देखिए वो प्रक्रिया पूरा अपना कर रहा है इंस्टॉल करने अनइंस्टॉल करने के लिए। तो अब देखिए आप खोज लीजिए गूगल क्रोम आपको नहीं मिलेगा, यहाँ पे नहीं मिला ना। तो उसी प्रकार से एक हो गया डिलीट करना आपको हो गया फोल्डर को, एक हो गया आपको गूगल क्रोम का कोई software इंस्टॉल करना। इसी प्रकार से आप मोजिला कर सकते हैं, इसी प्रकार से बहुत सारे software को कर सकते हैं। फिर कुछ लोग बोलते हैं सर कि हमको तो डिलीट करना आपने सिखा दिया, थोड़ा इसी में बता दीजिए कि कोई फोल्डर क्रिएट करना। देखिए फोल्डर क्रिएट क्यों करते हैं, मान लीजिए जैसे जैसे घर के अंदर आप जो है एक गोदाम बनाते हैं, गोदाम बनाते हैं और अपने इंपॉर्टेंट पार्ट को उस गोदाम में रखते हैं। तो उसी प्रकार से अपने Laptop के स्क्रीन के ऊपर एक फोल्डर बना लेते हैं या किसी ड्राइव के अंदर फोल्डर बना लेते हैं। तो अपने इंपॉर्टेंट फ़ोटोज़, अपने इंपॉर्टेंट फाइल को हम वहाँ सेव करते हैं। तो फोल्डर कैसे बनाएंगे, जैसे, और मेनली मैं रिकमेंड ये करता हूँ कि हमेशा जो है ना माई दिस पीसी दिख रहा है, वो दिस पीसी, इस पर क्लिक करिए और इसके अंदर ये जो दिखता है डी ड्राइव एफ ड्राइव, यहाँ फोल्डर क्रिएट करिए और यहाँ पर अपने इंपॉर्टेंट फाइल रखिए, न कि इसके अंदर सी ड्राइव के अंदर रखिए, क्योंकि सी, जो डेस्कटॉप होता है आपका ये भी सी ड्राइव के अंदर ही होता है। तो हम क्या करते हैं, एफ ड्राइव के अंदर फोल्डर, इस पर दो बार क्लिक कर लेते हैं, क्लिक करके और यहाँ पे हमने एक फोल्डर बनाना हमको, देखिए राइट, देखिए कर्सर क्लिक करके माउस का राइट क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद में देखिए यहाँ पे आ जाएगा न्यू, देख रहा ना, न्यू के ऊपर हमने यहाँ पे फोल्डर बना दिया, फोल्डर क्रिएट कर लिया। अब इसका नाम दे देते हैं J O G E N D R A, Jogendra दे दिया, नाम दे दिया, ठीक है, यहाँ नाम दे जोगेंद्र दे दिया। अब मेरा फोल्डर बन गया। अब कोई भी इंपॉर्टेंट फाइल मुझको रखना, मान लीजिए कोई फाइल इंपॉर्टेंट मुझे रखना यहाँ पे है, जैसे मेरा ये photo पड़ा हुआ तो इसको माउस से पकड़ के मैं यहाँ रख देता हूँ, ठीक से रख देता हूँ, यहाँ आ गया। उसके बाद इस फाइल को रखना मुझे यहाँ, यहाँ रख दिया मैंने, तो देखिए मेरे कुछ फाइलें यहाँ पर आ गई इस फोल्डर के अंदर, जोगेंद्र के अंदर ये फोल्डर आया हुआ है, ठीक है ना, ये जोगेंद्र एक फोल्डर है, उसके अंदर ये दो फाइलें मेरी आ चुकी हैं, photo पड़ी हुई हैं। तो अब कभी मुझे कुछ खोजना होगा कंप्यूटर में, Laptop में ना, तो सिंपल तरीके से मैं जो है इस पर अगले दिन आऊँगा, दिस पीसी क्लिक करूँगा, दिस पीसी बाद में मैंने फोल्डर क्लिक किया, फोल्डर क्लिक किया, जोगेंद्र क्लिक किया और आज देख मेरा फाइल photo यहाँ मिल गया। तो इसी प्रकार से document आप रख सकते हैं, इसी प्रकार से अपना जो photo पिक्चर जितना कुछ रखना चाहते हैं कर सकते हैं। समझ चुके हैं ना। तो फोल्डर क्रिएट हो गया। अब फिर डिलीट करना हमको, तो यहाँ राइट क्लिक करेंगे, यहाँ हम इसको डिलीट कर देंगे, तो जाके हमारा कहाँ जाएगा, रिसाइकिल बिन में चला जाएगा। लेकिन हमको परमानेंट डिलीट करना, अगर इसको सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद शिफ्ट के साथ में डिलीट बटन प्रेस कर देंगे, तो पूछ रहा are you so you want to permanently delete, तो शिफ्ट के साथ में डिलीट करेंगे तो ये हमारा परमानेंटली ये डिलीट हो गया। एकदम क्लियर है, एकदम सिंपल तरीके से मैंने आपको बता दिया है कि इस तरीके से आ, अपने Laptop में से जो अनवांटेड फाइल है, जो पिक्चर फ़ोटोज़ है, उसको डिलीट कर सकते हैं, उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कि वीडियो से आपको सीखे हुए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, बताए आपके लिए क्या अच्छा वीडियो बना सकते हैं, वीडियो को शेयर कर दीजिए। दुनिया में बहुत सारे लोग होते हैं ना, छोटी छोटी बारीक चीज़ सीखना चाहते हैं, उनको कहीं काम आए। आप सब लोग को Namaste Dosto.